Hello everyone, welcome back to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है अनुशासन पर निबंध। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अनुशासन के महत्व को बताता हुआ एक स्लोगन लिखेंगे। हमारा स्लोगन है, स्वयं पर स्वयं का शासन कहलाए अनुशासन, बनता है इससे आदर्श सबका जीवन। स्लोगन लिखने के बाद हम लिखेंगे प्रस्तावना, जिसमें हम चार पांच लाइनों में अनुशासन का परिचय देंगे। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में अनुशासन सबसे महत्वपूर्ण है। यह किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व का आधार होता है। अगर आधार सही नहीं है तो व्यक्तित्व मजबूत नहीं हो सकता। अनुशासन हमें सही समय पर सही तरीके से समय का उपयोग करना तथा काम करना सिखाता है। अनुशासित होने का अर्थ है अपने शरीर और मस्तिष्क पर नियंत्रण रखना। यह हमें समाज के नियमों का पालन करने योग्य बनाता है। अनुशासन का अर्थ, अनुशासन दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु और शासन। अनु का अर्थ पालन और शासन का अर्थ नियम, अर्थात नियमों का पालन। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है जो कि समाज में रहता है और उसमें रहने के लिए अनुशासित रहना आवश्यक है। अनुशासन के सहारे हम अपनी मंजिल को आसानी से हासिल कर सकते हैं। अनुशासित व्यक्ति के गुण। एक अनुशासित व्यक्ति अपने समाज के सभी नियमों का पालन करता है। वह दूसरों को सम्मान देता है और दूसरों से सम्मानित होता है। उसे अपने व्यवहार पर पूर्ण नियंत्रण रहता है। वह कभी कानून का उल्लंघन नहीं करता। वह कभी किसी को दुख नहीं देता। वह एक सच्चा देशभक्त होता है। वह स्वयं को भ्रष्टाचार एवं धोखेबाजी से दूर रखता है। छात्र जीवन में अनुशासन का महत्व। छात्र जीवन में अनुशासन का बड़ा महत्व होता है। छात्र देश का भविष्य होते हैं, इसीलिए उन्हें उचित रूप से अनुशासित होना चाहिए। संसार के प्रत्येक महान व्यक्ति का जीवन अनुशासित रहा है। अनुशासन के बिना कोई व्यक्ति सफल नहीं हो सकता। अनुशासन हमें हमेशा शानदार अवसर देता है, जैसे आगे बढ़ने का सही तरीका, जीवन में नई चीज़ें सीखने, कम समय में अधिक अनुभव करने आदि, जबकि अनुशासन की कमी से विकार पैदा होते हैं। अनुशासित रहने के नियम। जीवन में अनुशासित रहने के लिए एक संतुलित एवं नियमित दिनचर्या का पालन करना चाहिए। अपने से छोटे तथा बड़े लोगों का सम्मान करना चाहिए। अपने कार्यों को समय पर पूरा करने का हर संभव प्रयास करना चाहिए। व्यर्थ के कार्यों से दूर रहना चाहिए, अर्थात समय का सही उपयोग करना चाहिए। बुरी आदतों और कार्यों से हमेशा दूर रहना चाहिए। हर व्यक्ति के प्रति सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। अपने कार्यों के प्रति पूरी लगन रखनी चाहिए और हमेशा सकारात्मक रहना चाहिए। अपने जीवन में कोशिश करें कि हमेशा संयम से काम करें। उपसंहार।
आज देश भ्रष्टाचार, घूसखोरी, घोटाला, धोखेबाजी, आतंकवाद जैसी समस्याओं का सामना कर रहा है। अधिकतर युवा भ्रमित हो रहे हैं। सिर्फ शिक्षित और अनुशासित युवा ही हमारे देश को उज्जवल भविष्य दे सकते हैं। अनुशासन युवाओं को अपने लक्ष्य की ओर ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है और उसे अपने लक्ष्य से भटकने नहीं देता है। अनुशासन ही इन समस्याओं का एकमात्र समाधान है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप अनुशासन पर एक निबंध तैयार कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।